जय हिंद बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आज मैं इस छोटे से वीडियो में तुम्हें ये बताने जा रहा हूं कि Must Do Topics MATHEMATICS के कौन-कौन से हैं जिसके बेसिस पे तुम कट ऑफ जरूर से निकाल सकते हो। अगर तुमने शानदार तरीके से पढ़ रखा है तो कोई बेफिक्री में रहो, मस्त होके रहो, टॉपिक जरूर से देख लेना, उसको जरूर से कर लेना, उससे हाई वेटेज क्वेश्चंस आते हैं। ऑलमोस्ट सत्तर परसेंट पेपर यहीं से निकल के आता है। सिलेबस के नाम पे तो ये लगभग फिफ्टी परसेंट है, लेकिन सत्तर परसेंट पेपर तुम्हें यहीं से निकल के मिलेगा। ठीक है, तो कौन-कौन से टॉपिक्स हैं जो कि तुम्हें MATHS में लास्ट मोमेंट पे कट ऑफ क्लियर करने में हेल्प करेंगे, फटाफट से ध्यान से देखते हैं। इनइक्वालिटी, राइट, इनइक्वालिटी को बहुत ध्यान से करना, डायरेक्टली क्वेश्चंस भी मिलेंगे, इनडायरेक्ट क्वेश्चंस भी डोमेन रेंज वाले क्वेश्चन में काफी काम के मिलेंगे। इनइक्वालिटी, और इसी सीक्वेंस में चीज-, चीजों को लेके चलोगे आप, ठीक है, कर रखा है, फटाफट से इसको रिवाइज करो, देखो किस तरीके से करोगे। Inequality, logarithm, quadratic equations, complex numbers, sets, relations and functions, permutation combination, binomial, statistics, probability. Then you have binary numbers. और क्या है बच्चों? Matrices, determinants, basics of trigonometry, basics of limits, basics of derivatives. अच्छा जी, ये क्या मतलब है? बेसिक्स का क्या मतलब है? देखो, जो non maths वाले बच्चे होते हैं या जिनका MATHS में थोड़ा रुझान कम होता है, जिनका इंटरेस्ट कम होता है, उनको मैं बोलूंगा बहुत डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है। जैसे प्रॉपर्टी ऑफ ट्रायंगल तुम्हें करने की जरूरत नहीं है अगर तुम्हारा MATHS में इंटरेस्ट नहीं है तो। उससे मैक्सिमम एक से दो सवाल आएंगे, बहुत टेंशन लेने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। बेसिक्स कर लो यार, ठीक है। लिमिट्स के जो बेसिक फॉर्मूले हैं, एल हॉस्पिटल रूल है, उसको ध्यान से देख लो। स्ट्रेट क्वेश्चंस तुम्हें पांच छह क्वेश्चन यहां से सीधे सीधे मिल जाएंगे। जो non maths वाले बच्चे होते हैं या जिनका MATHS में इंटरेस्ट कम होता है, कैलकुलस को बिल्कुल ही छोड़ देते हैं। मेरे ख्याल से वो एक अच्छा आइडिया नहीं है, ठीक है। आप उसको ध्यान से लेके चलिए। अगर आप सिर्फ इतने टॉपिक्स भी कर लेते हैं तो आपका बेड़ा पार है, आप आसानी से अच्छे नंबर की तरफ बढ़ जाएंगे। कट ऑफ तो हंड्रेड परसेंट क्लियर हो रही है, ठीक है। और तुमने इसके अलावा कुछ और कर रखा है तो अच्छी बात है, उसको भी रिवाइज प्रैक्टिस करते रहो। मैं ये नहीं कहूंगा कि सिर्फ इतना ही करो, अगर तुमने पहले कर रखा है तो जरूर से कर लो। अगर कोई लिस्ट में रह गई है तो बताओ, ठीक है। कोई और तुम्हें परेशानी है, you can always comment in the section, I will try to look into that. और जो कुछ मैं कर सकता हूं करने का पूरा पूरा प्रयास कर रहा हूं और करता रहूंगा। तो रुकते हैं बेटा, बहुत छोटी सी वीडियो मैंने ये बनाई थी जस्ट टू मेक श्योर कि आप टॉपिक्स पे, सीक्वेंस पे, किस सीक्वेंस में कौन सा टॉपिक पढ़ना है, that is very very important. तो मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत, टेक केयर।